कोरोना के बाद अब H three N two virus तेजी से पैर पसार रहा है। दिल्ली एन सी आर से लेकर अब बिहार तक इस वायरस का खौफ दिखाई देने लगा। ये वायरस खास तौर पर बुजुर्ग लोगों के साथ साथ बच्चों को परेशान कर रहा है। अब ऐसे में तमाम अस्पतालों ने इस वायरस से निपटने के लिए इंतजाम करना शुरू कर दिया। जहां हरियाणा के अस्पतालों में आइसोलेशन वार्ड एक बार फिर से एक्टिव कर दिए गए, तो वहीं बिहार के साथ साथ कई राज्यों में इस वायरस को लेकर एडवाइजरी भी जारी की गई है। जी हाँ, H three N two flu virus को लेकर केंद्र सरकार ने बिहार के साथ साथ सभी राज्यों को एडवाइजरी जारी की है। इसके बाद राज्य सरकार ने H three N two flu virus को लेकर अस्पतालों को अलर्ट किया है। साथ ही जिलों को जागरूकता अभियान शुरू करने के निर्देश दिए हैं। राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निदेशक संजय कुमार सिंह ने बताया कि Indian Council of Medical Research यानी कि आई सी एम आर ने शनिवार को सभी राज्यों के लिए H three N two virus से बचाव के लिए आवश्यक कदम उठाने के सुझाव दिए। इसमें लोगों को बीमारी से बचने के लिए मास्क लगाने, भीड़भाड़ वाले स्थान से दूरी बनाने, सर्दी जुकाम होने की स्थिति में तत्काल डॉक्टरी सलाह लेने जैसे कदम उठाने को कहा है। कार्यपालक निदेशक ने बताया कि आई सी एम आर के निर्देश के बाद सभी जिलों को विशेष सतर्कता बरतने के निर्देश दिए गए हैं। अस्पतालों में बेड, दवाओं की पर्याप्त उपलब्धता रखने के लिए भी सिविल सर्जनों से कहा गया है। फिलहाल किसी को H three N two flu virus से चिंतित होने की जरूरत नहीं, लेकिन सावधानी जरूरी है। इसके लिए जागरूकता अभियान शुरू किया जाएगा। आपको बता दें कि इन्फ्लुएंजा ने स्वास्थ्य विभाग के साथ साथ आम लोगों की भी चिंता बढ़ा दी है। मेडिकल कॉलेज अस्पतालों के अलावा कई सारे छोटे अस्पतालों में वायरस के संदिग्ध लोग पहुंचने लगे हैं। कोरोना से मिलते जुलते लक्षण वाले इस बीमारी को देखते हुए पी एम सी एच प्रशासन अलर्ट मोड में आ गया है। अस्पताल के अधीक्षक ने बताया कि अस्पताल में एडवाइजरी जारी कर दी गई है। हालांकि अभी स्थिति पूरी तरह से नियंत्रित है, बचाव के सभी इंतजाम किए गए हैं। अस्पताल प्रशासन के पास भी पूरे संसाधन उपलब्ध है। वहीं इसके साथ ही डॉक्टर ने कहा कि अगर जरूरत पड़ी तो टाटा वार्ड में बने पुराने कोविड वार्ड में इन्फ्लुएंजा से पीड़ित मरीजों के लिए बीस बेड रिजर्व किए जाएंगे। इसकी तैयारी अस्पताल प्रशासन की ओर से की जा रही है। देखिए, ऐसे में आप क्या सोचते हैं इसको लेकर, जिस तरीके से कोरोना के बाद अब ये वायरस पैर पसार रहा है, इसको लेकर आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हैं? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।